वारसी के दो थानों छेतरों से जगन्यवारदात की खबर है फूलपूर थाना छेतर के बड़े पूर बेलवा में छे वर्षे एक बालिका के साथ दुशकर्म हुआ है जहां बालिका की हालत गंभीर है दुशकर्म के बाद मासूम को बदमाज घर से कुस दूरी पर छोड़ कर फरार हो गया बालिका घर से कुस दूरी पर परिजनों को मिली इसके लावा मिर्जा मुराद थाना छेतर के एक गाउं में दो बालकों से अप्राकृतिक तरीके से आम के बगीचे में दुशकर्म पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है बेलबूर्थाना छेतर के बड़ी पटिया इलाके में रहने वाली एक महिला ने उनके देवर को छिरखानी करना भारी बढ़ गया महिला की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी की खिलाव मुकदमा दर्च किया है पुलिस ने दर शिकायत के मुताबिक महिला से उनका देवर मंजीत विश्करमा जोड जवस्ती अश्लीद हरकत करने लगा विरोध करने पर उनके साथ मार पीट करने लगा इतना ही ने बीच बचाओ करने के लिए पहुचे उसके बेटे की भी पिटाई कर दिया बीचो की समेस्टर परिक्षा है समय से पहले करा जाने और विलम शुल्क में वृद्धी को लेकर बीचो एनस्यूआई चात्रों में नाराजगी है इसको लेकर चात्रों का प्रतिनी मंडल गुरवार को परिक्षा नियनतर से मिला इस दुरान पत्रक सौपकर फैसला वापस देने की मांगी चिताया कि अधी छात्रों के हितों का ध्यार नहीं रखा गया तो उग्र आंदोलन किया जाएगा विकास प्राधिकरर के दारे में अनधिक्रित रूप से करा जा रहा है निर्माड पर वीडिय की कारवाई लगातार जारी है प्रवरतंदल ने राम नगर मे अनधिक्रित निर्माड को सील करा दिया वही पुलिस की अभी रक्षा में निगरानी के लिए सुपूर्ट कर दिया कारवाई में निर्माड करताओं में खलवली वची रही श्रीकाशी विशनाद धामस्तेत रमकेश्वर सहभागार में गुर्वार को संगोष्ठी का आयोजिन कि अगया अकाशी विश्नाद मंदिर न्यास वर इंडिया तिंग काउंसिलिंग के और से आयोजिक गोष्ठी में मंदिर अर्थविवस्था एवं धर्मच्यत् विकास का राश्ट्य उनती में योगदान विशे पर चर्चा हुई इस दोरान विद्वत जनू ने अपने विचार रखे कारिकरम के मुख्य वक्ता मिजुरम के राजेपाल के हरी बाबूर है बनारस रेल इंजन का रखाने में प्रशिक्षलरत क्रिकेट एकाडमी की खिलाड़ी प्रिया पटेल का चेन अंडर 15 महिला वर्ग में भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड से संचालित नेशनल क्रिकेट एकाडमी में किया गया है गर्मी का मौसब अपने साथ कई तरह की बीमारियां लेकर आता है गर्मी के बीच ये शरीर की रोग प्रती रोदक शम्ता को भी प्रभावित करता है पाचन और त्वचा संबंदी समस्यों के साथ ही मौसमी फ्लू और संक्रमर का भी खत्रा बना रहता है यहां तक की असी में स्वास्विभाग ने लोगों को सावधानी बरत्ते की सला दी है शक्ति पीट माता विशालक्षी के मंदीर का आकार बड़ा होगा फिलहाल मंदीर 14 फेट लंबा और 28 फेट चोड़ा है इसके विस्तार के लिए मंदीर के महत राजनात तिवारी ने प्रधार मंत्र को पत्र रिखा है काशी विशनात कोरीडोर का विस्तार विशालक्षी मंदीर तक होगा चुनाव बात काम शुरू होने के उमीद है कोरीडोर के विशालक्षी मंदीर में भी शर्धालों की संक्या में इजाफ़ा होने तै है इसलिहास से मंदीर का परिसर छोटा है दो वो युवाव से चर्चा करेंगे, इनकी जारकारी, आर्ट ओफ लिविंग के सदसे रितेश जैने दी कहा कि गुरुदेव रविशंकर काशी में दो दिनों तक आध्यात्मिक प्यात्रा करेंगे, इसका लावा वो विक्सित भारत एमबिस्टर कारकरम के अंतरगत चार कारकर जो है क्योंकि प्रदान मंत्री जी ने 2047 का लक्ष तैई किया विक्सित भारत बनाने का, तो जब तक भारत विक्सित बनता नहीं है, यह कारकरम चलते रहेंगे, हम लोगों से अपील करते रहेंगे कि आप विक्सित भारत अमब्याजडर बनिए और देश को विक्सित भार आपने कोई राजनीती देखनी नहीं चाहिए विक्सित भारत राष्ट्रहित का करिक्रम है और इसमें राष्ट्रहिती देखना चाहिए आपको नहीं समझ में आता है कि जो गुद्धी जीवी वर्ग है वो कहीं न गहीं से वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाने में काफी पीछे रदा हो चाहिए वो पढ़ा लिखा वर्ग हो चाहिए वो धनाड़े वर्ग हो अपने मताधिकार के प्रयोक करने मों हर बार पीछे देखिए जब आपको विक्सित बारत एंबैजडर मनना है तो वोट डालने का अपना अधिकार जो है उसका भी यूज़ करना चाहिए और उसमें सिर्फ बुद्धी जी विए को आपको उनके बारे में बात करके मुझे नहीं लगता ये सही होगा देश के हर नागरिक का कर संबाद करेंगे बी एचिव कॉलेज में दूसरे दिन चार बजे सुबह काशी विश्वना धाम में वो दर्शन में पूजा अर्चा करकर महिलाओं से संबाद करेंगे और शाम को प्रबुद्ध नागरिक से उनका संबाद होगा और उसके पस्चात संपुर्णानन स्कूल में गुरुजी का संगीत और मेडिटेशन ये कारे करम होगा और विक्सित भारत का संबाद भी होगा धन्यवादी AIMIM प्रमुक असुद्दिन OVC पिछले दुनों वारारसी में पीडियम नयाय मोर्चा की जन्समा में शाबिल हुए इस दोरान उने पीएम मोदी, आरेसस, सपाध्यक्षकली श्यादो पर जमकर हमला बुला OVC के इस भाशर पर भाजपा ने एक तराज जताया था जिसके बाद भाजपा विदी प्रकोष्ट ने इस पर नाराज की जताते हुए चुनाव आयोग से OVC के खिलाब शिकायद दर्श कराई है जिससे सग्यान में लेते हुए चुनाव आयोग ने पीडियम के जिलाध्यक्ष को नोटिस जारी करते हुए इस पर साथ दिन के भीतर जवाब मंगा है